Dear students, welcome to the class of political science. Today we will focus on Indian political thought, in which we will discuss the prominent thinker of Indian politics as well as social thinker Jayaprakash Narayan. आप सभी का स्वागत है। मैं डॉक्टर सुधांशु Political Science के इस क्लास में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज का हमारा मुद्दा रहेगा इंडियन पॉलिटिकल थॉट, जिसमें एक प्रोमिनेंट थिंकर Jayaprakash Narayan, जिनको हम जेपी के नाम से भी जानते हैं, लोकनायक के भी नाम से जानते हैं, उनको हम डिस्कस करेंगे, उनके जीवन को, उनके पॉलिटिकल विचार को और साथ ही साथ समाज के बारे में उनके क्या विचार हैं, उन सभी चीजों को हम डिस्कस करेंगे। तो जैसा कि मैं हमेशा बोलता हूं फिर से कि किसी भी थिंकर को जानने के लिए उसके आसपास की परिस्थिति को जानना, राजनीतिक माहौल को जानना, उसके टाइम पीरियड को जानना, आर्थिक सामाजिक क्या संस्कृति उस समय थी वो भी जानना बहुत जरूरी है। और कहीं ना कहीं ज्यादातर थिंकर्स के विचार उसी के अगेंस्ट में आते हैं जो उस समय की जो राजनीतिक व्यवस्था होती है उसके अगेंस्ट में या उसको जस्टिफाई करने के लिए ये आती हैं। ज्यादातर देखता हम कि अगेंस्ट में ही आती हैं। तो अगर देखें जैसे गांधी जी को हम देखते हैं तो ब्रिटिश हुकूमत के अगेंस्ट में उनका सारे सिद्धांत बनते हैं। इसी तरह से अगर हम जेपी को देखें, Jayaprakash Narayan, तो इनके भी सिद्धांत को हम पॉलिटिकल इसी तरह से देख सकते हैं। लेकिन उससे पहले की परिस्थिति, जिस, जिस परिस्थिति ने इनको सेव किया, एक आकार दिया जो राजनीतिक चिंतक का या समाज सुधारक का, उसको देखते हैं इनका जीवन कहाँ से शुरू होता है, कैसे शुरू होता है। तो उनके लाइफ पे, जीवन पे प्रकाश डालते हैं हम। पहला, बॉर्न ऑन 11 अक्टूबर 1902, सिताब दियारा, बंगाल प्रेसिडेंसी। अब ये सिताब दियारा आज के समय में हम देखें तो बलिया के अंदर आता है, जो ईस्टर्न यूपी में आता है, लेकिन उस समय तक बिहार और वो पार्ट बंगाल प्रेसिडेंसी का था, क्योंकि ये देख रहे हैं टाइम पीरियड 1902, ब्रिटिश हुकूमत थी उस समय भारत के अंदर। तो बंगाल प्रेसिडेंसी एक बड़ा एरिया था, जिस तरह से हम पहले बता चुके हैं, प्रेसिडेंसीज में डिवाइड किया हुआ था उन्होंने। बॉम्बे प्रेसिडेंसी, वेस्टर्न पार्ट जो था वो बॉम्बे प्रेसिडेंसी में था, ईस्टर्न पार्ट जो था बंगाल प्रेसिडेंसी में था। इसके अलावा जो सदर्न पार्ट था, जो दक्षिण भारत का एरिया था, वो सीधे सीधे मद्रास प्रेसिडेंसी के अंदर था। तो इन सब चीजों प्रेसिडेंसी जो मेजर इकाइयां थी रूल करने का, उसके अलावा जो प्रोविंसेस थे वो भी थे, जिसमें यूनाइटेड प्रोविंस हो गया, सेंट्रल प्रोविंस हो गया, इस तरह के जो डिवीजन थे।
तो बंगाल प्रेसिडेंसी में उनका जन्म हो रहा है और 1902 में 11 अक्टूबर को। तो एक मिडिल क्लास फैमिली में, ऐसा नहीं कि बहुत अमीर फैमिली में हो, लेकिन एक मिडिल क्लास फैमिली में पैदा होते हैं। His father was clerk in canal department. उस समय कैनाल डिपार्टमेंट जो नहर विभाग रहेगा उसके में क्लर्क थे। और इनका जो गांव था, जिस जगह पे ये पोस्टेड थे, इनका जो गांव था वो जैसे सिताब दियारा, दियारा एक ऐसा प्लेस होता है जहां पे गांव नहीं बस पाते, क्योंकि इस नदी का जो बहाव होता है वो कभी-कभी इधर जाता है। हर साल नदी का बहाव से पूरा पूरा गांव और उनकी जो एग्रीकल्चर जमीन होती है वो डूब जाती है। तो काफी इनको भटकाव, जहां पे ये बसे होते थे, जिनकी जहां पे इनकी खेती थी उसको छोड़ के हर साल इनको भागना पड़ता था और फिर वापस आना पड़ता था, ऐसे एरिया में था। और इनका जो गांव काफी बड़ा, जो बिहार यूपी का बड़ा हुआ लगा हुआ प्रदेश था, उस नदी के किनारे था। तो जो इनिशियल जीवन था वो भी कठिन था, और वो ऑब्वियसली उस समय की जो राजनीतिक परिस्थितियां थी वो भी अपने आप में काफी कठिन थी। जैसा यहाँ लिखा है, his house was at flood prone Ghaghara river. Ghaghara river के किनारे बसा हुआ था, तो घाघरा का विस्तार इतना अधिक होता था कि वो तमाम कई किलोमीटर तक लोगों को बहा ले जाता था, जिसमें लोग तो भाग जाते थे लेकिन उनके जो खेत होते थे या उनके घर जो होते थे वो डूब जाते थे उसके अंदर। इसीलिए इनके पिताजी ने इनको पढ़ने के लिए at the age of nine, नौ के में ही shifted to the Patna for schooling. Patna collegiate जो होता था उस समय ब्रिटिशर्स का एक अच्छा स्कूल माना जाता था जिसमें अंग्रेजी में शिक्षा दी जाती थी। इनके पिताजी उनको वहां भेज देते नौ साल की उम्र में कि वहां पे वो पढ़ाई करें। यहीं से इनकी जो शुरुआत होती है राजनीतिक जीवन की, और कह सकते हैं इनकी समझदारी की शुरुआत। राजनीतिक जीवन तो उस समय बचपन में नहीं शुरू होता है, लेकिन समझदारी की शुरुआत यहीं से हो जाती है। और वहां पे तमाम सारे जो बड़े थिंकर थे उस समय के और तमाम सारे उस तरह के एक्टिव लोगों से इनकी मुलाकात होती है, क्योंकि ये हॉस्टल में रहते हैं। वेयर, जैसा लिखा, where he stayed in Saraswati hostel and met with Krishna Singh and Anugrah Narayan Singh. ये दोनों एक बड़े लीडर बनते हैं बाद के बिहार की पॉलिटिक्स में और देश की पॉलिटिक्स में भी। ये बिहार के चीफ मिनिस्टर भी बनते हैं बाद में, और अनुग्रह नारायण डिप्टी चीफ मिनिस्टर भी बनते हैं। और ये लोग हॉस्टल मेट भी थे, हॉस्टल में एक साथ रहते हैं। तो वहां से इन्होंने काफी कुछ सीखा इस हॉस्टल के रेजिडेंस के थ्रू। इन्होंने रियल पॉलिटिक्स को सीखा। ऑल्दो अगर हम देखें तो ये काफी छोटे थे कृष्णा सिंह से और अनुग्रह नारायण सिंह से, जेपी उस समय काफी उम्र में छोटे थे, लेकिन उनके संसर्ग में, उनके साथ रहते, उनकी कंपनी के अंदर इन्होंने काफी कुछ सीखा। तो इसलिए आगे की जो पॉलिटिकल जर्नी है वो यहाँ से शुरू होती है। ये लोग पॉलिटिकली काफी एक्टिव थे, ये भी पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट दिखाने लगे। बाद में एक बार वो जब कांग्रेस की रैली में मौलाना अबुल कलाम आजाद आते हैं, उनकी जो स्पीच होती है उससे काफी प्रभावित होते हैं। Influence by the speech of Maulana Abul Kalam Azad he left Patna. अब क्योंकि पटना में ये जो पढ़ रहे थे, जो पटना कॉलेजिएट स्कूल जो था वो इंग्लिश स्कूल था। इंग्लिश स्कूल में उस समय तक विदेशी चीजों का बहिष्कार का आदेश कह सकते हैं या एक अपील जारी की गई थी गांधी जी की तरफ से, विदेशी चीजों का बहिष्कार करेंगे, जिसमें अंग्रेजी कपड़े थे या सामान था। साथ ही साथ बहुत से लोगों ने, मौलाना अबुल कलाम आजाद ने कहा कि हम अंग्रेजी स्कूल्स भी छोड़ देंगे, जो स्कूल्स हमें शिक्षा गुलामी की दे रहे हैं, कहीं ना कहीं इस शिक्षा व्यवस्था के थ्रू वो एक सिस्टम के लोग तैयार करना चाहते हैं, जो आज भी ये आरोप लगते हैं कि इंग्लिश जो एजुकेशन उस समय दी जा रही थी वो कहीं ना कहीं जो ब्यूरोक्रेट्स तैयार करने के लिए या इंग्लिश ब्रिटिश हुकूमत को अपने जो नौकर हैं कह सकते हैं, ब्यूरोक्रेट्स सिविल सर्वेंट्स तैयार करने के लिए किए जा रहे थे। तो उससे मौलाना अबुल कलाम आजाद एक बहुत अच्छे ओरेटर थे, जब वो बोलते थे तो तब सभी लोग बहुत ध्यान से सुनते थे और काफी प्रभावित भी होते थे लोग, और वो प्रभाव इनके ऊपर भी पड़ता है, जेपी के ऊपर भी पड़ता है। तो जेपी भी काफी प्रभावित होते हैं और वो छोड़ देते हैं। उनके एग्जाम होने वाले होते हैं, शायद तीन महीने बचे होते हैं, उसी से पहले एग्जाम, क्योंकि एक अच्छे स्टूडेंट भी थे जेपी, ऐसा नहीं कि स्टूडेंट अच्छे नहीं थे, पॉलिटिक्स में पार्टिसिपेट करते थे और स्टूडेंट भी अच्छे थे। वो एग्जाम में पार्टिसिपेट करने वाले होते तीन महीने बाद, लेकिन मौलाना अबुल कलाम आजाद की वो स्पीच सुन के इनके ऊपर इतना प्रभाव पड़ता है कि वो कॉलेज छोड़ देते हैं और ही ज्वाइंट बिहार विद्यापीठ। अब बिहार विद्यापीठ जो इंडियंस और जिसमें सबसे बड़ा नाम राजेंद्र प्रसाद का रहता है, उनके द्वारा स्टेब्लिश ये इंस्टीट्यूट है। यहाँ पे ये ज्वाइन कर लेते हैं। यहाँ पे इनकी ट्रेनिंग जो है, यहाँ से धीरे धीरे ये इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है उसके आइडियाज को देखते हैं, सोचते हैं, और जो आजादी का आंदोलन चल रहा है उसके अंदर किस तरह से पार्टिसिपेट करे, ये सारी चीजें वो सोचते हैं। लेकिन उसी के बाद इनकी शादी भी हो जाती है, अठारह साल की उम्र में शादी हो जाती है, और कुछ दिनों बाद ये अपनी पत्नी को, क्योंकि उस समय ये पढ़ ही रहे थे, अपनी पत्नी को गांधी जी के आश्रम में, क्योंकि कांग्रेस से इनका काफी लगाव हो जाता है, गांधी जी के आश्रम में छोड़ के ये पढ़ने चले जाते हैं कैलिफोर्निया। और कहा जाता है कि ये कार्गो शिप में किसी तरह से छुप के गए थे और 1920 में at the age of 20 he reached California and joined Berkeley. Berkeley जैसी यूनिवर्सिटी जो एक उस समय की प्रेस्टिजियस यूनिवर्सिटीज में से एक थी, वहां इन्होंने ज्वाइन किया और वहां भी एक्टिव रहे।
वहां एक्टिव इस तरह से रहे कि लगातार वहां की जो पॉलिटिक्स, जो स्टूडेंट्स को मोबिलाइज करके स्टूडेंट पॉलिटिक्स भी करते हैं। और साथ ही साथ क्योंकि ये बहुत रिच घर के नहीं थे तो अपनी पढ़ाई के लिए ये काम भी करते थे, कभी खेतों में काम करते थे, कभी फैक्ट्री में काम करते थे, पार्ट टाइम जॉब्स करते थे, ये कुछ करके अपनी जो फीस थी वो देने की कोशिश करते थे। लेकिन एक इंसिडेंट वहां भी होता है, कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी बहुत सडनली ही अपनी जो फीस थी उसको दुगना कर देती है। उसकी वजह से इनको कैलिफोर्निया, अब वो इतना इंतजाम नहीं कर सकते थे क्योंकि खेत में मजदूरी या ऐसे पार्ट टाइम जॉब करके उतनी फीस इकट्ठा नहीं कर सकते थे, इसलिए इन्होंने उसको छोड़ दिया। From Berkeley he shifted to University of Iowa. Iowa shift हो जाते हैं, वहां पे अपनी फीस का इंतजाम करते हैं और वहां से ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन करते हैं, दो चीजें वहां पे करते हैं। साथ ही साथ जब वो पीएचडी में एनरोल होते हैं तो उनकी माताजी की तबीयत काफी खराब हो जाती है, तो उनको छोड़ के वो।